नमस्कार बच्चों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel the PCM vision में। प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो के माध्यम से हम लोग क्लास 11 हिंदी इलेक्टिव के मॉडल पेपर का कंप्लीट सॉल्यूशन देखने वाले हैं। तो वीडियो पे आप लोग अंत तक बने रहें और इस चैनल पे पहली बार आएँ तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि इसी चैनल के माध्यम से आपका क्लास इलेवन के कंप्लीट तैयारी होने वाला है। और हाँ प्यारे बच्चों, इससे पहले आपका हिस्ट्री का, ज्योग्राफी का, इकोनॉमिक्स का मॉडल पेपर का सोल्यूशन कंप्लीट हो चुका है। अगर आप लोगों ने ये सब सब्जेक्ट के मॉडल पेपर का सोल्यूशन को नहीं देखा है तो एक बार जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि मॉडल पेपर के नीचे जो आंसर दिए गए हैं इन सब्जेक्ट में काफ़ी गलत आंसर दिया गया है। तो सारा कुछ वहाँ पे मैंने आपको सुधार करके बताया हुआ है, आप लोग एक बार उसे जरूर देख लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं और एक एक करके सारे क्वेश्चन को यहाँ पे हम लोग डिस्कस करते हुए चलते हैं। लेकिन उससे पहले यहाँ पे कुछ सामान्य निर्देश दिया गया है, तो सभी सब्जेक्ट में आपका एक ही सामान्य निर्देश है, इसको आप लोग पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं। वैसे भी मैंने जो उस वो सब सब्जेक्ट का आपका सोल्यूशन कराया है वहाँ पे सारा सामान्य निर्देश बताया हुआ है, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहले आपका एक गद्यांश दिया गया है, इस गद्यांश को आपको ध्यानपूर्वक पढ़ना है और क्वेश्चन नंबर एक से लेकर के चार तक के प्रश्नों के उत्तर को देना है, ठीक है। तो इस गद्यांश को आप लोग पढ़ लीजिएगा, नहीं तो यहाँ पे मैं आपको शॉर्ट में इस गद्यांश का सारांश आपको बता देता हूँ और अच्छे से समझा देता हूँ। तो देखिए, ये जो आपका गद्यांश है ना, इसमें भाग्य यानी कि किस्मत और पुरुषार्थ, पुरुषार्थ का मतलब होता है मानव का लक्ष्य अथवा मानव का उद्देश्य, ये दोनों के बारे में बताया गया है कि मानव का लक्ष्य और मानव का किस्मत किस प्रकार से एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, किस प्रकार से एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड हैं, उसके बारे में बताया गया है। अगर कोई भी व्यक्ति का लक्ष्य है ही नहीं तो उसका भाग्य कहाँ से आएगा, उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं और एक एक करके सारे क्वेश्चन को यहाँ पे हम लोग देखते हुए चलते हैं। तो देखिए, इसका पहला क्वेश्चन आपका क्या है कि उपयुक्त गद्यांश का सबसे उपयुक्त शीर्षक होगा, यानी कि ये जो गद्यांश है इसका सबसे बढ़िया शीर्षक क्या होगा, तो इस गद्यांश का सबसे बढ़िया शीर्षक होगा पुरुषार्थ यानी कि मानव का लक्ष्य। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी पुरुषार्थ। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि किस वाक्य में यह अर्थ निकलता है कि कर्मानुसार ही फल मिलेगा, यानी कि पैसेज के कौन से वाक्य से यह अर्थ निकलता है कि कर्म के अनुसार ही फल मिलेगा। तो ये वाक्य है आपका जैसा बीज बोया जाएगा फल वैसा ही तो मिलेगा, इससे अर्थ निकलता है कि कर्म के अनुसार ही फल मिलेगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि अनुच्छेद में क्या संदेश दिया गया है। तो इस अनुच्छेद यानी कि ये जो आपका गद्यांश है इसमें यह संदेश दिया गया है कि पुरुषार्थ करने का यानी कि मेहनत करने का, मानव जीवन में एक लक्ष्य रखने का यहाँ पे संदेश दिया गया है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा पुरुषार्थ करने का। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि संकल्प शक्ति में कौन सा समास है, तो इसमें आपका तत्पुरुष समास है। ऑप्शन नंबर ये इसका करेक्ट आंसर होगा तत्पुरुष समास। उसके बाद देखिए अब यहाँ पे आपका एक पद्यांश दिया गया है, इस पद्यांश को आपको ध्यानपूर्वक पढ़ना है और क्वेश्चन नंबर पांच से लेकर के आठ तक के प्रश्नों के उत्तर को देना है। तो इस पद्यांश को भी आप लोग पढ़ लीजिएगा। देखिए ये जो आपका मॉडल पेपर में गद्यांश और पद्यांश दिया रहता है ना, वहां प्रत्येक बार आपका अलग अलग आता है, ये मॉडल पेपर वाला आपका रिपीट नहीं होता है, ठीक है। रिपीट कहाँ से क्वेश्चन करेगा मैं आपको बताते चलूंगा, वहां से आपको विशेष फोकस करना है, ठीक है। तो ये प्रत्येक बार आपका न्यू न्यू आएगा, तो इसलिए इस पर आपको ज़्यादा फोकस नहीं करना है। हो सके तो एक बार आप लोग पढ़ लीजिए ताकि आपका प्रैक्टिस हो जाएगा, ठीक है। बाकी बात इस पर आपको ज़्यादा रटना है नहीं है, नहीं ज़्यादा फोकस करना है। फोकस कहाँ से कौन से क्वेश्चन से करना है ये मैं आपको बताते हुए चलूँगा, ठीक है। तो देखिए क्वेश्चन आपका क्या है कि इन पंक्तियों में कवि ने किस चीज़ की चर्चा किया है। तो इन, इन पंक्तियों में आपका कवि ने यहाँ पे जाति भेद का चर्चा किया है। ऑप्शन नंबर ये इसका करेक्ट आंसर होगा, जाति भेद का। यहाँ पे देखिए लिखा गया है जाति हाई रे जाति, ठीक है। तो यही जाति के बारे में यहाँ पे आपका चर्चा किया गया है, जाति भेद के बारे में। अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि कौन केवल जाति जाति रटते हैं, तो कौन रटते हैं, तो ये आपका पाखंडी सिर्फ जाति जाति रटते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन क्या है कि मैं क्या जानूं जाति में कौन सा अलंकार है। तो देखिए इस वाक्य को पढ़ने से आपको पता चल रहा होगा कि आपका एक प्रश्न के जैसा वाक्य है और यहाँ पे आपका प्रश्नवाचक चिन्ह भी लगा हुआ है। तो ये कौन सा अलंकार हो जाएगा, तो ये आपका प्रश्न अलंकार हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा प्रश्न अलंकार। देखिए मैं आपका अलंकार के ट्रिक का एक वीडियो लेकर के आऊँगा, जिस वीडियो को देखने के बाद और उस ट्रिक को जानने के बाद आपका अलंकार से संबंधित एक भी क्वेश्चन आपका नहीं छूटेगा, चाहे किसी भी प्रकार से आपका क्वेश्चन आ जाए, ठीक है। तो उस वीडियो को मैं आपका एक से दो दिनों के अंदर अपलोड कर दूंगा, तो उस वीडियो को आप लोग जरूर देखिएगा और आप लोग चैनल से जुड़े रहिए। आप लोगों की धाकड़ तैयारी शुरू हो चुकी है। मैंने आपको पहले भी बताया था कि जैसे ही क्लास ट्वेल्व वालों का आपका हिस्ट्री का एग्जाम खत्म हो जाएगा, उसके बाद आपका क्लास इलेवन का धाकड़ तैयारी शुरू हो जाएगी। तो क्लास ट्वेल्व का हिस्ट्री का एग्जाम आपका खत्म हो चुका है और आप लोगों की धाकड़ तैयारी शुरू हो चुकी है। बस आप लोग चैनल से जुड़े रहिए। आपका क्लास इलेवन का डेली आपका तीन वीडियो अपलोड कर रहे हैं, तो वे सारे वीडियो को आप लोग देखते चलिए और अपनी तैयारी को मजबूत करते चलिए, ठीक है। और आप लोग सारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अपने दोस्तों को भी इस चैनल से माध्यम से जरूर जोड़िएगा, ठीक है। तो चलिए अब यहाँ पे हम लोग आगे क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो देखिए अब इसके बाद आपका खंड ख है और खंड ख में आपका रचनात्मक लेखन तथा अभिव्यक्ति और माध्यम का क्वेश्चन है और यहीं से क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में रिपीट होता है। इससे पहले जो आपका एक से लेकर के आठ तक जो आपका पद्यांश और गद्यांश का क्वेश्चन था, ये आपका रिपीट नहीं होता है। आज तक आपका मॉडल पेपर का पद्यांश और गद्यांश का क्वेश्चन हो या तो आपका प्रीवियस ईयर का पद्यांश और गद्यांश का क्वेश्चन हो, ये आज तक आपका बोर्ड एग्जाम में रिपीट नहीं हुआ है, ठीक है। और ना ही कभी आपका रिपीट होगा। रिपीट कहाँ से क्वेश्चन होता है, तो आपका अभिव्यक्ति और माध्यम का क्वेश्चन रिपीट होता है और जो आपके पाठ्य पुस्तक का क्वेश्चन है यानी कि खंड ग का क्वेश्चन है, ये सब क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में रिपीट होते हैं, ठीक है। तो यहीं से आपको विशेष फोकस करते हुए चलना है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर नौ आपका क्या है कि छापा खाना से संबंधित निम्न में से सही जोड़ा कौन सा है। और यहाँ पे जो आपका जोड़ा दिया गया ना, ये दिया गया आपका कि मतलब भारत में छापा खाना कब आया था और इसे कहाँ पे स्थापित किया गया था, इस प्रकार का आपका जोड़ा है, ठीक है। तो भारत में पहली बार छापा खाना कब आया था, तो ये आपका पंद्रह सौ छप्पन में आया था और कहाँ पे आया था, और ये आपका गोवा में आया था। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये, ये पंद्रह सौ छप्पन और गोवा, ये जोड़ा आपका सही है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि हिंदी में प्रकाशित होने वाला पहला समाचार पत्र का नाम है। तो हिंदी में प्रकाशित होने वाला पहला समाचार पत्र आपका उदंत मार्तंड था। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा उदंत मार्तंड। और ये जो आपका समाचार पत्र है बच्चों, इसका प्रकाशन कब हुआ था? तो याद रखिएगा इसका प्रकाशन आपका 1826 में हुआ था। और इसका प्रकाशन किसने किया था? तो इसका प्रकाशन आपका जुगल प्रसाद शुक्ल शुक्ला ने किया था, इसे भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। और ये कैसा समाचार पत्र था? तो ये आपका साप्ताहिक समाचार पत्र था, यानी कि सात दिनों में एक बार प्रकाशित होता था। और ये कहाँ पे प्रकाशित होता था? तो ये आपका कोलकाता में प्रकाशित होता था, इसे भी आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है कि समाचार में कितने प्रकार के ककारों का प्रयोग किया जाता है। तो याद रखिएगा समाचार में आपका छह प्रकार के ककारों का प्रयोग किया जाता है। वे ककार कौन कौन से हैं? तो आपका क्या, कैसे, किसे, ठीक है, कब, कौन, क्यों, कहाँ, ये सब छह ककार आपका समाचार में प्रयोग किया जाता है, मतलब जिससे प्रश्न बनता है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी छः। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि किस प्रकार के पत्र व्यवहार में अभिनिवेदन यानी कि समापन में भवदीय का प्रयोग किया जाता है। तो देखिए आपका पत्र आपका दो प्रकार का होता है, एक होता है आपका औपचारिक पत्र और एक होता है आपका अनौपचारिक पत्र। ये औपचारिक पत्र क्या होता है? तो कोई भी अधिकारी के पास लिखते हैं, या तो कोई भी आपका ऑफिसर के पास लिखते हैं, या तो कोई भी प्रिंसिपल के पास लिखते हैं, तो ऐसे पत्र को क्या कहते हैं? ऐसे पत्र को आपका औपचारिक पत्र कहते हैं। और अनौपचारिक पत्र कौन सा होता है? तो भाई के पास लिखते हैं, दादा के पास लिखते हैं, मम्मी के पास लिखते हैं पत्र, या तो पापा के पास पत्र लिखते हैं। तो ऐसे पत्र को आपको क्या कहते हैं? ऐसे पत्र को आपका अनौपचारिक पत्र कहा जाता है, ठीक है। तो ये जो आपका जो जिसमें भवदीय का प्रयोग करते हैं, ऐसे कौन सा पत्र होता है? तो इसे आपका औपचारिक पत्र होता है, यानी कि कोई भी ऑफिसर के पास लिखते हैं तो प्रिंसिपल के पास ही आप लोग लिखते हैं तो देखते होंगे नीचे लिखते हैं आपका विश्वासी या तो आपका भवदीय, ठीक है। तो इससे कौन से कौन से पत्र में प्रयोग होता है भवदीय का? तो याद रखिएगा औपचारिक पत्र में। ऑप्शन नंबर ये इसका करेक्ट आंसर होगा। क्लियर है बच्चों, समझ में आ गया। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है कि समाचार पत्र की नीति, सोच और विचारधारा की अभिव्यक्ति होती है। तो ये कौन सा पत्र होता है, मतलब किस कौन सा लेखन होता है? तो ये आपका संपादकीय लेखन में होता है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है कि किसी एक विषय पर सर्वांगपूर्ण तथा सम्यक लिखित विचार कहलाता है। तो ये कौन से क्या कहलाता है? तो इसे आपका आलेख यानी कि आर्टिकल कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि संचार अनुभवों की साझेदारी है, किस प्रसिद्ध संचार शास्त्री का कथन है? तो ये जो आपका कथन है कि संचार अनुभवों की साझेदारी है, ये आपका विल्बर श्रेम का कथन है। ऑप्शन नंबर ये इसका करेक्ट आंसर होगा। देखिए इसी क्वेश्चन को थोड़ा घुमा करके पूछता है कि will, Wilbur श्रेम कौन थे? तो याद रखिएगा विल्बर श्रेम आपका एक संचार शास्त्री थे, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन क्या है कि प्रिंट माध्यम के आविष्कार का श्रेय किसको है? तो प्रिंट माध्यम के आविष्कार का श्रेय ये आपका गुटेनबर्ग को जाता है। गुटेनबर्ग ने ही आपका छपाई खाना यानी कि आपका प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार किया था, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि मुद्रण, ध्वनि, दृश्य, फिल्म आदि सभी प्रकार के संचार माध्यमों का संगम कहलाता है। तो ये सभी प्रकार के संचार माध्यमों का संगम आपका ये इंटरनेट कहलाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि संचार प्रक्रिया में का क्या अर्थ है? तो संचार प्रक्रिया में डिकोडिंग का अर्थ होता है प्राप्त संदेश में निहित अर्थ को समझना। देखिए कोड का मतलब क्या होता है, नहीं बोलते कोड भाषा में बात कर रहा है तो उसका कुछ अब लिखा हुआ कुछ रहेगा, अर्थ कुछ रहेगा, ठीक है। तो इसी को जो आपका डिकोडिंग मतलब उसी को आपका जो उसमें जो कुछ लिखा हुआ है तो उसको उसके अर्थ को समझना, उसी को क्या कहते हैं, डिकोडिंग कहा जाता है, ठीक है। मतलब कि प्राप्त, प्राप्त संदेश में निहित अर्थ को समझना को क्या कहते हैं, डिकोडिंग करते हैं। ऑप्शन नंबर ये इसका करेक्ट आंसर होगा। अब इसके बाद आपका जो क्वेश्चन है ये आपका पाठ्य पुस्तक यानी कि आपकी किताब का क्वेश्चन है और सबसे पहले आपका एक पद्यांश दिया गया है, इस पद्यांश को आपको ध्यानपूर्वक पढ़ना है और क्वेश्चन नंबर 19 से 22 तक के प्रश्नों के उत्तर को देना है, ठीक है। तो इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा। इसके जो क्वेश्चन दिए गए हैं उसको यहाँ पे मैं आपको डायरेक्ट बताते हुए चलता हूँ। देखिए ये जो आपका पद्यांश है बच्चों, आपकी किताब में जो कविता है खेलन में को काको गुसैया, उसी से लिया गया है और इसके कवि कौन है, तो इसके कवि हैं आपका सूरदास, ठीक है। तो इसको आप लोग पढ़ लीजिए। तो देखिए यहाँ पे उसी से रिलेटेड पहला क्वेश्चन है कि प्रस्तुत पंक्तियों के कवि हैं, तो प्रस्तुत पंक्तियों के कवि कौन है, तो याद रखिएगा सूरदास है। ऑप्शन नंबर ये इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है कि उपयुक्त पंक्तियों के केंद्र में क्या है, तो उपयुक्त पंक्तियों के केंद्र में आपका वात्सल्य है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा वात्सल्य। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि यहाँ किनके बीच संवाद हो रहा है, तो यहाँ पे आपका सूरदास और कृष्ण के बीच संवाद हो रहा है। ऑप्शन नंबर ये इसका करेक्ट आंसर होगा सूरदास कृष्ण के बीच। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि ये पंक्तियाँ किस भाषा में रचित है, तो ये पंक्तियाँ आपका ब्रज भाषा में रचित है। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा ब्रज भाषा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि कबीरदास किस काल के कवि हैं, तो कबीरदास आपका ये भक्ति काल के कवि हैं। ऑप्शन नंबर ये इसका करेक्ट आंसर होगा भक्ति काल। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है कि देव की रचना हंसी की चोट का छंद है, तो इसका हंसी का जो मतलब ये जो आपका रचना है हंसी की चोट, इसका छंद आपका सेवैया है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा सेवैया। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि घर में वापसी कविता आधुनिक जीवन की किस समस्या से सामना कराती है, तो ये आपका आधुनिक जीवन में आपका गरीबी से संघर्ष परिवार की समस्या का समा-, यहाँ पे सामना कराती है। ऑप्शन नंबर ये इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि जाग तुझको दूर जाना कविता क्या प्रेरणा देती है, तो ये जो आपका कविता है बच्चों ये हमें ये प्रेरणा देती है कि मोह माया के बंधन में जकड़े मानव को जगाने की, साथ ही साथ अपने लक्ष्य की ओर नियंत्रण आगे बढ़ने की और आपका कठिनाइयों का समा-, सामना करने की, ठीक है। यानी कि ये सभी क्या करता है यहाँ पे प्रेरणा देता है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर को ऑप्शन नंबर डी इनमें से सभी, ये सभी प्रेरणा देता है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि बा-, बादल को घिरते देखा कविता में किस महान कवि का जिक्र है, तो देखो बादल को घिरते देखा ये जो आपका कविता है इसमें आपका कालिदास का जिक्र किया गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा कालिदास। उसके बाद देखिए अब यहाँ पे आपका एक गद्यांश है और इस गद्यांश को भी आपकी किताब में जो चैप्टर में कहानी है उसी से लिया गया है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले आपका वही है कि यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस से आपको इकतीस तक के इसके प्रश्नों के उत्तर को आपको देना है। तो वही क्वेश्चन आपका देखिए कि प्रस्तुत पंक्तियाँ किस पार्ट से ली गई है। तो ये जो आपकी पंक्तियाँ हैं बच्चों, ये आपका ईदगाह से लिया गया है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा ईदगाह। और ईदगाह के लेखक कौन है? तो याद रखिएगा ईदगाह के लेखक आपका प्रेमचंद है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि प्रस्तुत गद्यांश में किसका वर्णन है। तो यहाँ पे वर्णन क्या आपका गया है आपका ईद के नमाज का। ऑप्शन नंबर ये इसका करेक्ट आंसर होगा ईद के नमाज का। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि सिजदे शब्द का क्या अर्थ है। तो सिजदे शब्द का अर्थ हो जाता है आपका नमाज पढ़ते समय माथा टेकने की क्रिया को, इसका आपका सब्जे का सिजदे कहा जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि प्रस्तुत पंक्तियों के लेखक हैं। तो प्रस्तुत पंक्तियों के लेखक आपको शुरू में ही बता दिया कि ये ईदगाह से लिया गया है और ईदगाह के लेखक कौन है? तो प्रेमचंद भाई साहब। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि दोपहर का भोजन शीर्षक पाठ में किस ऋतु का वर्णन है। तो ये जो आपका चैप्टर है दोपहर का भोजन, इसमें आपका ग्रीष्म ऋतु का वर्णन किया गया है। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि टॉर्च बेचने वाले पाठ में लेखक ने किस प्रकार किस पर प्रहार किया है। तो यहाँ पे लेखक ने आपका आस्थाओं का आस्थाओं का बाजारीकरण करने वाले पर प्रहार किया है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि गूंगे कहानी में लेखक ने किन लोगों को गूंगा बहरा कहा है। तो ये जो आपका कहानी है गूंगे, इसमें लेखक ने संवेदनहीन लोगों को गूंगा बहरा कहा है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा संवेदनहीन लोगों को। अगला क्वेश्चन क्या है कि खाना बदोश किस विधा की रचना है। तो ये जो आपका चैप्टर है खाना बदोश, ये आपका एक कहानी है। ऑप्शन नंबर ये इसका करेक्ट आंसर होगा कहानी विधा की ये आपका रचना है। अगला क्वेश्चन देखिए आपका है कि जिस परिवार में पिता बौद्ध, माता ईसाई, बेटी मुसलमान और बेटा सत्यधर्मी हो, वह परिवार एक आदर्श परिवार है। आदर्श परिवार के बारे में यह किन की अवधारणा है? तो ये जो अवधारणा है ये आपका ज्योतिबा फुले का है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा option number D Jyotiba Phule. देखिए इसी क्वेश्चन को घुमा करके दो हज़ार तेईस में पूछा था कि ज्योतिबा फुले के अनुसार एक आदर्श परिवार कैसा होना चाहिए। तो ज्योतिबा फुले के अनुसार एक आदर्श परिवार आपका ऐसा होना चाहिए जिसमें पिता बौद्ध हो, माता ईसाई, बेटी मुसलमान और बेटा सत्यधर्मी, ठीक है। तो क्वेश्चन को इस प्रकार से घुमा करके भी पूछता है, इसे आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। मैं आपको जो सेशन लेकर के आ रहा हूँ, आपको जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवा रहा हूँ बच्चों, उसमें मैं आपको बता रहा हूँ कि किस प्रकार से क्वेश्चन आपको घुमा करके पूछ सकता है आपके पेपर में, इसलिए आप लोग सारे वीडियो को जरूर देखिएगा। मैं तीन तीन वीडियो रोज आपके लिए जगह जगह करके अपलोड कर रहा हूँ, ठीक है, ताकि आपकी तैयारी बेहतर हो सके। तो प्लीज़ आप लोग सपोर्ट जरूर कीजिएगा बच्चों। देखिए क्वेश्चन क्या आपका कि हुसैन की कहानी अपनी जुबानी किस विधा की रचना है। तो ये आपका आत्मकथा है। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा आत्मकथा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि अंतराल भाग वन में संकलित हैसुन की कहानी अपनी जुबानी में हैसुन के जीवन के किस अवस्था का वर्णन है। तो यहाँ पे आपका हैसुन के जो बचपन की अवस्था है, बचपन और युवा की अवस्था है, उसका वर्णन है। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा बचपन और युवा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि विष्णु प्रभाकर रचित आवारा मसीहा किस महान साहित्यकार की जीवनी है। तो ये जो आपका चैप्टर है आवारा मसीहा, ये आपका शरद चंद्र चट्टोपाध्याय की जीवनी है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा।
अगला क्वेश्चन क्या है कि शरद और महेंद्र को घर पर पढ़ाने, घर पर पढ़ाने के लिए आने वाले शिक्षक का क्या नाम था? तो उसका नाम क्या था? तो उसका नाम था आपका ये अक्षय पंडित, ठीक है। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा। तो यहाँ पे मैंने आपका मॉडल पेपर का कंप्लीट सोल्यूशन करवा दिया बच्चों। इससे पहले आपका हिस्ट्री का, जियोग्राफी का, आपका पॉलिटिकल साइंस का नहीं आया हुआ है, फिर भी मैंने आपको एक मॉडल पेपर बना के दे दिया है। साथ ही साथ आपका इकोनॉमिक्स का हो चुका है, हिंदी इलेक्टिव तो अभी, अभी करवाइए दिए हैं, और इंग्लिश कोर का भी हो चुका है, ठीक है। तो सारा हो चुका है लगभग लगभग, उसे आप लोग जरूर देखिएगा। और जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवा रहा हूँ उसे भी आप लोग देखते चलिए, ताकि आपको लास्ट में बोझ ना पड़े कि अरे भैया ये नहीं पढ़ पाए, ये नहीं पढ़ पाए। सारा आपका चैप्टर में मैं करवाते रहूँ, उसे आप लोग देख लीजिए। बाकी बस जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दो दिन पहले जो आपका वायरल क्वेश्चन होता है वो तो मैं आपको करवाऊंगा ही, मतलब जो कि डायरेक्ट बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। तो उसे भी आप लोग करिएगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जोहार झारखंड।